हे गाइस, मेरा नाम है anubha, welcome to biology aid. और आज के वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे heredity and evolution chapter की एग्जाम स्पेशल सीरीज, जिसमें मैं आपको इस चैप्टर का NCERT based revision कराऊंगी, कौन से topics exam point of view से इंपॉर्टेंट हैं और किस तरीके के क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, ये सब हम डिस्कस करते जाएंगे। तो चलिए फिर बिना देर करे लेट्स गेट स्टार्टेड। जैसा कि आपको पता होगा कि heredity and evolution chapter में एवोल्यूशन वाला पोर्शन इस साल हटा दिया गया है, तो आज के वीडियो में हम केवल Heredity वाला पोर्शन डिस्कस करेंगे। लेकिन अगर आप वो पोर्शन भी पढ़ना चाहते हैं तो मैंने नीचे कमेंट्स में एवोल्यूशन की प्लेलिस्ट पिन कर दी है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप जानते हैं कि आपको 50% डीएनए अपने फादर से मिलता है और 50% डीएनए अपनी मदर से मिलता है, जिसकी वजह से कुछ चीज़ें आपकी होंगी, कुछ कैरेक्टर्स आपके होंगे जो आपके अपने फादर से मैच करते होंगे और कुछ आपकी मदर से, राइट? तो ये जो कैरेक्टर्स पास ऑन होते हैं फ्रॉम पेरेंट्स टू ऑफस्प्रिंग्स, इसी को बोलते हैं Heredity. तो Boards में पूछा जा चुका है डिफाइन Heredity, तो द ट्रांसमिशन, ट्रांसमिशन यानी पास ऑन होना, of characters from parents to offspring is called heredity. अब देखिए, जो ट्रेट्स या जो कैरेक्टर्स आपको अपने पेरेंट्स से मिलते हैं उन्हें बोलते हैं Inherited traits. जैसे कि सपोज आपकी नाक आपके पापा जैसी है या आपके बालों का कलर आपकी मम्मी जैसा है, तो ये ट्रेट्स आपने अपने पेरेंट्स से रिसीव किए हैं। नाउ अगर मैं आपसे पूछूं Inherited traits क्या होते हैं या इनके फीचर्स क्या होते हैं, तो ये वो ट्रेट्स हैं जो हम अपने पेरेंट्स से रिसीव करते हैं। तो ऑब्वियसली इसका मतलब ये है कि कैरेक्टर्स एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में पास ऑन हो सकते हैं। अब तीसरी बात, अगर मैं आपसे पूछूं कि ये कैरेक्टर्स हमें पेरेंट्स से किसके थ्रू मिलते हैं, डीएनए के थ्रू, राइट? तो ऑब्वियस सी बात है कि Inherited कैरेक्टर्स को डीएनए में चेंज लाना पड़ेगा, तभी तो वो इनहेरिट होंगे, राइट? तो ये भी हम एक पॉइंट लिख सकते हैं कि they occur due to change in DNA. एक और पॉइंट आप चाहें तो लिख सकते हैं that they lead to evolution. उसके बाद आप एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं, nose shape, hair colour etcetera. अब इसी के जस्ट ऑपोजिट होते हैं Acquired traits, यानी वो कैरेक्टर्स या ट्रेट्स जो ऑर्गेनिज्म अपनी लाइफ टाइम में एक्वायर करता है। जैसे कि कोई नई लैंग्वेज सीखी तो बच्चा बोलते हुए तो पैदा नहीं होता, या कोई गेम खेलना सीखा, तो ये सारी चीज़ें सीखनी पड़ती हैं ड्यूरिंग लाइफ टाइम। ये नेक्स्ट जनरेशन में पास ऑन नहीं हो सकती, ना ही इनमें डीएनए में कोई चेंज इन्वॉल्व होगा, and they do not result in evolution. Clear?
Now Gregor Mendel नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने Heredity को ट्रेट्स के पास ऑन होने को समझने के लिए काफ़ी सारे एक्सपेरिमेंट्स किए। ये पहले इंसान थे जिन्होंने ऐसा किया और इसीलिए हम इन्हें फादर ऑफ जेनेटिक्स भी कहते हैं। नाउ मेंडल ने जो एक्सपेरिमेंट्स किए उसके लिए उन्होंने पी प्लांट्स यानी मटर के पौधों का यूज़ किया। अब पी प्लांट्स में इन्होंने बहुत से अलग-अलग कैरेक्टर्स को लिया, जैसे plant height, seed shape, seed colour, और इन सब कैरेक्टर्स के बेसिस पे इन्होंने Heredity को स्टडी किया। तो इन्होंने जो एक्सपेरिमेंट्स किए उसमें हमें पढ़ना है Monohybrid Cross. मोनो मतलब एक, तो Monohybrid Cross में इन्होंने केवल एक कैरेक्टर को स्टडी किया, प्लांट हाइट। दो कॉन्ट्रास्टिंग हाइट वाले पी प्लांट्स लिए, टॉल और शॉर्ट। अब मेंडल ने कहा कि कुछ फैक्टर्स हैं जो इन प्लांट्स को टॉल और शॉर्ट कैरेक्टर दे रहे हैं। वो अब हम जानते हैं कि क्रोमोसोम्स और उनमें प्रेजेंट जीन्स होती हैं जो प्लांट को ये कैरेक्टर दे रही हैं, लेकिन मेंडल के ज़माने में लोगों को क्रोमोसोम्स या जीन्स के बारे में कुछ भी नहीं पता था, तो इसलिए मेंडल ने उन्हें कहा फैक्टर्स। अब जो फैक्टर्स या जीन्स पी प्लांट को टॉल कैरेक्टर दे रही हैं उसको हमने रिप्रेजेंट किया कैपिटल टी कैपिटल टी से। ऐसे ही शॉर्ट हाइट के लिए जो कैरेक्टर्स रिस्पॉन्सिबल थे उन्हें डिनोट किया स्मॉल टी स्मॉल टी से। ठीक, now capital T capital T small T small T, ये दो बार क्यों लिया हमने? क्योंकि पी प्लांट्स डिप्लॉयड होते हैं तो हर एक क्रोमोसोम के दो सेट्स होंगे। ऑलराइट, अब मेंडल ने इन दोनों प्लांट्स को क्रॉस करा दिया, तो ये हुई पेरेंटल जनरेशन। अब रिप्रोडक्शन होगा तो ऑब्वियसली गैमीट्स बनेंगे। गैमीट्स होते हैं हैप्लॉइड, यानी क्रोमोसोम्स का एक ही सेट प्रेजेंट होगा। तो टॉल प्लांट जो गैमीट्स बनाएगा उनमें कैपिटल टी जीन होगी और शॉर्ट प्लांट जो गैमीट फॉर्म करेगा उसमें स्मॉल टी जीन होगी। अब ये गैमीट्स एक दूसरे से फ्यूज होंगे और उनसे बनेगी फर्स्ट फिलियल जनरेशन यानी एफ वन जनरेशन। तो एफ वन जनरेशन में जो प्लांट्स बनेंगे उनकी क्या पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं? एक पॉसिबिलिटी तो ये हो सकती है कि पहला कैपिटल टी पहले स्मॉल टी से फ्यूज कर जाए, तो इससे जो पी प्लांट बनेगा उसके जीन्स होंगे कैपिटल टी स्मॉल टी। दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि दूसरा कैपिटल टी दूसरे स्मॉल टी से फ्यूज कर जाए, ऐसे में भी बनेगा कैपिटल टी स्मॉल टी, है ना। अब ऐसे ही थर्ड और फोर्थ केस में भी, जिसमें पहला कैपिटल टी दूसरे स्मॉल टी से और दूसरा कैपिटल टी पहले स्मॉल टी से फ्यूज करेगा, इन केसेस में भी जो ऑफस्प्रिंग फॉर्म होगी उसका जेनेटिक कॉम्पोजिशन होगा कैपिटल टी स्मॉल टी।
जब मेंडल ने ये एक्सपेरिमेंट किया तो उन्हें एफ वन जनरेशन में सारे के सारे पी प्लांट्स टॉल मिले। तो जो फिजिकल कैरेक्टर होता है उसे हम बोलते हैं फीनोटाइप। पी से फिजिकल और पी से फीनोटाइप। और जो जेनेटिक कॉम्पोजिशन या जो जीन्स इस फिजिकल कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं उसे हम बोलते हैं जीनोटाइप। तो फर्स्ट फिलियल जनरेशन का फीनोटाइप मेंडल ने ऑब्जर्व किया that all pea plants were tall, और इससे हमें ये समझ में आया कि जब कैपिटल टी और स्मॉल टी साथ में प्रेजेंट होंगे तो केवल कैपिटल टी ही एक्सप्रेस होता है और स्मॉल टी बेचारा एक्सप्रेस नहीं हो पाता है। तो इस बात को समझने के लिए मेंडल ने कहा कि कैपिटल टी डोमिनेंट है और स्मॉल टी रिसेसिव है। क्लियर? बहुत बढ़िया। अब मेंडल ने क्या किया कि एफ वन जनरेशन के दो प्लांट्स लिए और दोनों को फ्यूज करा दिया, यानी capital T small T fused with capital T small T. अब आप मुझे बताइए कि इस केस में किस तरह के गैमीट्स बनेंगे? एक तो कैपिटल टी और दूसरा स्मॉल टी, राइट? ऐसे ही दूसरे प्लांट्स में भी सिमिलर गैमीट्स बनेंगे, कैपिटल टी स्मॉल टी। अब ये गैमीट्स फ्यूज करके बनाएंगे एफ टू जनरेशन या सेकेंड फिलियल जनरेशन। तो अब इसमें ज़्यादा गैमीट्स इन्वॉल्व हैं और ज़्यादा इसमें पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं, इसलिए हम चीज़ों को ईजी करने के लिए यहाँ पे बनाएंगे प्यूनेट स्क्वायर। ऑलराइट, कैसे बनाते हैं प्यूनेट स्क्वायर? बहुत ही ईजी है। सबसे पहले हमें बनाना है एक स्क्वायर और उसके लेफ्ट साइड पे लिखना है पहले पेरेंट के गैमीट्स को और ऊपर की साइड लिखना है दूसरे पेरेंट के गैमीट्स को। ऑलराइट, अब इन गैमीट्स को फ्यूज करेंगे तो सबसे पहले बॉक्स में हमें क्या मिलेगा? कैपिटल टी कैपिटल टी, दूसरे में capital T small T, third में कैपिटल टी स्मॉल टी और फोर्थ में स्मॉल टी स्मॉल टी। ये होगा एफ टू जनरेशन का जीनोटाइप। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि इनका फीनोटाइप कैसा होगा, यानी क्या फिजिकल कैरेक्टर्स ये शो कर रहे होंगे, तो देखिए कैपिटल टी कैपिटल टी यानी टॉल, दूसरा और तीसरा कैपिटल टी स्मॉल टी ये भी टॉल, लास्ट वाला होगा शॉर्ट, राइट? तो अब अगर आपसे पूछा जाए कि मेंडल के MONOHYBRID Cross में एफ टू जनरेशन का फीनोटाइपिक रेशियो क्या होगा, तो हम कहेंगे थ्री टॉल रेशियो वन शॉर्ट, यानी थ्री इज टू वन का रेशियो होगा। ऐसे ही अगर आपसे पूछा जाए कि जीनोटाइपिक रेशियो क्या होगा, तो हम कहेंगे one capital T capital T, two capital T small T और वन स्मॉल टी स्मॉल टी, यानी जीनोटाइपिक रेशियो हुआ one is to two is to one.
तो ये हो गया कंप्लीट monohybrid cross. अब आपकी NCERT का एक क्वेश्चन देख लेते हैं। How do Mendel's experiment show that traits may be dominant और रिसेसिव? अगर आपसे ये Boards में पूछ दिया जाए तो आप कैसे आंसर करेंगे? इसमें बेसिकली आपको पूरा monohybrid cross बताना पड़ेगा। तो इस पूरे क्रॉस को आप अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा, अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिएगा। Alright, so that is it for today. Next video में हम ये चैप्टर कंप्लीट कर लेंगे। So until the next time, stay curious.